अस्सलाम वालेकुम students, my name is Mohammad Aqib और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ Science. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत खुश हैं, पॉजिटिव हैं। आज हम अपने पिछले चैप्टर को, चैप्टर नंबर सेवन को ही कंटिन्यू कर रहे हैं and forces and their effects, उसको हम मज़ीद आज हम डिटेल के अंदर स्टडी करेंगे। And let's go over to board and enjoy this topic. So मेरे प्यारे बच्चों, my dear students, we are continuing with chapter number 7 and again as you know it's forces and its effects. तो हम उसके मज़ीद जो टॉपिक्स हैं उसको आज हम कवर करते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं और उसको हम आज अपनी डेली लाइफ्स में अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। सो लास्ट टाइम जैसे कि हमने पढ़ा था Balanced forces क्या होती हैं जो कि बोट्स को हेल्प करती हैं पानी पे तैरने के लिए, आज उसी को जरा थोड़ा सा कंटिन्यू करते हैं and then let's study what's density. Density क्या होती है? Density is ये जो Mass होता है कुछ ऑब्जेक्ट्स के अंदर वो ज्यादा फैला हुआ होता है पर क्यूबिक सेंटीमीटर। फॉर एग्जांपल मैं हूं, मेरा जो Mass है वो जरूरी नहीं है कि हर क्यूबिक सेंटीमीटर मेरे वॉल्यूम के अंदर या मेरे जिस्म के अंदर हर जगह फैला हो, लेकिन कुछ ऑब्जेक्ट्स, कुछ सॉलिड ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं and there certain liquids compare to other liquids ऐसे होते हैं जिनका जो Mass है वो ज्यादा स्कैटर्ड होता है, ज्यादा ऑक्यूपाई कर रहा होता है पर क्यूबिक सेंटीमीटर। इसका मतलब ये होता है कि ये डेंस है। इसको मजीद हम रोजमर्रा की एग्जांपल के अंदर कैसे अप्लाई कर सकते हैं? फॉर एग्जांपल पानी है और आपके सामने योगर्ट है। पानी की जो Density है वो कम है बनिस्बत योगर्ट के। दही के अंदर अगर आप चम्मच हिलाएंगे या पानी के अंदर अगर आप चम्मच हिलाएंगे तो आपको दोनों में एक, एक Force महसूस होगी कि आपको योगर्ट में चम्मच हिलाने पे ज्यादा Force लगानी पड़ रही है कंपेयर टू वाटर। वाई? क्योंकि योगर्ट, दही आपका ज्यादा डेंस है कंपेयर टू वाटर। इसी तरह से अब मैं दो सॉलिड ऑब्जेक्ट्स की आपको मिसाल देता हूं। लेड, इट्स अ मेटल, उसकी Density ज्यादा है compare to wood. Why? Because density के अंदर जो Mass है वो ज्यादा ऑक्यूपाई कर रहा है पर cubic centimetre compare to wood. अब ये जो मैं टर्म यूज कर रहा हूं occupying space per cubic centimetre, इसका मतलब ये है कि I am explaining you कि this is also the formula for density.
Mass किसमें हम कैलकुलेट करते हैं? ग्राम्स में। So mass in grams occupying more space per cubic centimeter means grams, यानी कि उसका जो यूनिट है G divided by per cubic centimeter is basically known as density. यानी कि Density का फॉर्मूला क्या है? Density is equal to mass divided by volume. अब इसी तरह से अगर आपने Mass को कैलकुलेट करना है तो mass is equal to density divided by volume. That's how this concept is actually studied. Look at the board. As I said, density is mass divided by volume और उसका यूनिट क्या है? ग्राम्स पर क्यूबिक सेंटीमीटर। अब आपसे क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं इसके अंदर? आपको हो सकता है एक मैथमेटिकल क्वेश्चन दिया जाए, एक प्रॉब्लम दी जाए कि आप उसको सॉल्व करें। क्या होगा वो? फॉर एग्जांपल वो कहते हैं कि जी एक ऑब्जेक्ट है, उसका Mass है 10 ग्राम्स और उसने वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया हुआ है 2 क्यूबिक सेंटीमीटर, तो उसकी Density क्या है? सिंपल है, 10 divided by 2 which means 5 grams per cubic centimeter is the density of that very object. So एक मैं और मिसाल दे देता हूं अगले बोर्ड की तरफ जाने से पहले। जैसे मर्करी है, मर्करी की Density वाटर की Density से ज्यादा है। Why? Because mercury is more denser than water itself. Water की Density क्या है? 1 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। So anything less than that, anything less than 1 gram per cubic centimeter will float in water. और अगर किसी भी चीज की Density इससे ज्यादा होगी तो वो पानी के अंदर डूब जाएगी। Let's move to the next board. Now, continuing with forces, now there are certain forces जिसको जब हम अप्लाई करते हैं तो वो मटेरियल्स या वो ऑब्जेक्ट्स स्ट्रेच करते हैं। They are known as stretchy materials. For example spring. अब ये स्ट्रेच है, ये जो Force है, हमने इसको कैसे, अ, एक्सप्लोर किया, कैसे इसको ढूंढा, ये क्या चीज होती है? It dates back when Sir Isaac Newton discovered gravity. जब उसने Gravity को डिस्कवर किया था, then he realized that there is a force that is being applied on us, जिसकी वजह से हम अर्थ के ऊपर खड़े रहते हैं या बैठे रहते हैं, या वो अर्थ हमें अपने साथ रखता है।
How did he notice that? He was sitting under a tree when an apple fell on his head. एक सेब गिरा था उनके सर के ऊपर, जिसने उनको मजबूर कर दिया सोचने पे कि ये सेब मेरे ही सर पे क्यों गिरा, साइड पे गिरा या या आसमान पे वापस क्यों नहीं उड़ा, ये नीचे की तरफ ही क्यों गिर रहा है। उन्होंने डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स पकड़े, छोड़े, नीचे गिराए, वो नीचे गिर जाते थे। The question that he had in his mind was why, why do these objects fall to the ground? ये जमीन पर ही क्यों गिरते हैं, उठते क्यों नहीं है, आसमान की तरफ क्यों नहीं चले जाते? That is when he discovered gravity. जो Force उन्होंने डिस्कवर की थी उसको कहते हैं ग्रेविटेशनल Force. अब उसी को चलते हुए हम पढ़ते हैं, जब कुछ फोर्सेस हम अप्लाई करते हैं, द सर्टन फोर्सेस, उसकी एक किस्म है स्ट्रेचिंग। ये जो स्ट्रेच होता है, यानी कि मैंने एक ऑब्जेक्ट को पकड़ा और उसको मैंने खींचना शुरू कर दिया। अब मैं उसको खींच रहा हूं, so my left hand is applying force in the opposite direction, जिसकी वजह से वो ऑब्जेक्ट स्ट्रेच कर रहा है। Now this is known as stretching. और एक और चीज होती है, एक और कॉन्सेप्ट होता है। अब आप अगर रबर बैंड को, फॉर एग्जांपल मैंने अपने राइट हैंड से रबर बैंड को पकड़ा है, अब मैं इसको स्ट्रेच कर रहा हूं, कर रहा हूं, कर रहा हूं, एक पॉइंट आता है कि वो रबर बैंड या तो टूट जाता है, या अगर तो स्प्रिंग है और जब मैं उसको छोड़ता हूं तो वो वापस आके नहीं लगता, वो उधर का उधर ही रह जाता है। इसका मतलब यह है कि मैंने उसकी स्ट्रेचिंग लिमिट को एक्सीड कर दिया है। लिमिट, हर ऑब्जेक्ट की एक लिमिट है जिसके ऊपर आप उससे Force अप्लाई कर सकते हैं। उससे ज्यादा आप करेंगे तो that either can deform it, या वो अपनी ओरिजिनल हालत में कभी भी वापस नहीं आ सकता, और it can also break it. So elastic limit क्या होती है? Elastic limit है कि उसकी जो स्ट्रेचिंग लिमिट थी हमने उसको एक्सीड कर दिया। इससे ज्यादा यानी कि एक्सीड करने के ऊपर अगर हम एक्सीड कर देते हैं उसकी Elastic limit को, उसकी इलास्टिक स्ट्रेंथ को एक्सीड कर देते हैं, तो क्या होता है कि either it will permanently remain in that shape और it might break. Board की तरफ देखिएगा। Certain forces cause materials to stretch. When the forces are removed from the materials, it can come back to its original form. This is known as elasticity. Now, elasticity is जैसे मैंने के रबर बैंड को स्ट्रेच किया, अब मैंने उसकी Elastic limit को एक्सीड किए बगैर अगर तो छोड़ देता हूं तो वापस आके मेरे राइट हैंड को लगेगा। इसी तरह स्प्रिंग, एक स्प्रिंग को अगर आप खींचेंगे तो क्या होता है कि अगर तो वो Elastic limit तक नहीं पहुंचा, उसने उस लिमिट को एक्सीड नहीं किया, that means it will come back to its original position और original form. This is known as elasticity.
बोर्ड की तरफ देखिएगा। An elastic limit, material going beyond its elastic limit will be permanently stretched or even broken. यही मैंने अभी आपको समझाने की कोशिश की, यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि इलास्टिक्स, elasticity इज कि अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को Force अप्लाई करते हैं एक ऑपोजिट डायरेक्शन में, या अगर मैं इस तरह से करके पकड़ लेता हूं एक स्प्रिंग को और उसको अब मैं खींचना शुरू कर देता हूं, ठीक है, नाउ अब मैं इस पोजीशन पे आके रुक जाता हूं और जब मैं स्प्रिंग को छोड़ूंगा तो स्प्रिंग वापस आ जाएगा अपनी ओरिजिनल हालत में। This is elasticity. Now elastic limit क्या होती है कि अगर मैं इसी स्प्रिंग को खींचता जाऊंगा, खींचता जाऊंगा, इसकी लिमिट से एक्सीड कर जाऊंगा तो वो स्प्रिंग अपनी ओरिजिनल हालत में वापस नहीं आएगा। अगर कमजोर हुआ तो टूट भी जाएगा। This is called elastic limit. अब जरा डायग्राम्स के थ्रू हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। मैंने एक स्प्रिंग लिया, ठीक है, और उसको मैंने लगा दिया। Now this is a normal spring जो कि 10 मिलीमीटर्स तक एक्सटेंड हुआ हुआ है इस वक्त। मैंने उसके साथ 1 Newton Force अप्लाई की तो वो नीचे की तरफ मूव करने लग गया, यानी कि from the original position that was at 10 millimetres it came down to 20 millimetres. अब मैं इसी तरह ज्यादा Force अप्लाई अगर उस पर कर दूं, 2 Newton का अगर मैं लोड डाल दूं, 2 Newton का इसके ऊपर लोड हम जब डालेंगे तो क्या होता है कि वो 20 मिलीमीटर्स तक चला जाता है, यानी कि एक्सटेंड कर गया। Why do they extend? ये जो Tension होती है एक स्प्रिंग के अंदर Force अप्लाई करने की वजह से, ये क्यों आ रही है? क्योंकि उसके ऊपर एक Force अप्लाई कर रही है। एक हमने जब Weight डाला उस ऑब्जेक्ट के ऊपर तो Force अप्लाई करने लग गई, जिसकी वजह से वो एक्सटेंड होने लग गया। Hooke, Robert Hooke is an English scientist well known for Hooke's law. उसने क्या कहा था कि जो elastic limit होती है उसकी भी यही सारी की सारी कॉन्सेप्ट था कि elastic limit क्या होती है। बेसिकली ही सेड कि कोई भी ऑब्जेक्ट उसकी elastic limit के बियॉन्ड जाएगी तो वो टूट जाएगी, यानी कि Hooke's law. Hooke's law states that कि if any object goes beyond its elastic limit, it will break or either it will be permanently changed. Permanently changed का मतलब यह है कि वो वापस अपनी ओरिजिनल हालत में नहीं आएगी। I am taking you to the next board. इसको एक जरा ग्राफ से स्टडी करते हैं हुक्स लॉ को।
एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर हमने Force अप्लाई की 10 Newton, ठीक है, and it stretched to 40 millimetres. यहां पे इसका ब्रेक पॉइंट था। ब्रेक पॉइंट से मतलब ये नहीं है कि यह इस पॉइंट के बाद ये टूट जाएगा। ब्रेक पॉइंट मींस कि this was the limit of its elasticity. अब ये Elastic limit है या ये हुक्स लिमिट है, यानी कि Elastic limit को हम ये भी अब आज कहते हैं हुक्स लिमिट। ये मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूं दो कि ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से नहीं है, हुक्स लॉ या रॉबर्ट हुक, ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से नहीं है, लेकिन ये आगे जाके in your further classes you will study this law in greater detail. So I want you कि आज ही आप इसको जरूर पढ़िएगा। ये आपके बुक के अंदर एक छोटे से बॉक्स के अंदर इसके बारे में लिखा हुआ है कि for how long, when, when, when did he born and when did he die and what did he do, why did he become famous. इसको आप इंटरनेट पे भी पढ़ सकते हैं, आप इंटरनेट पे वीडियो भी देख सकते हैं कि Elasticity क्या होती है, Elastic limit क्या होती है, वो कौन से ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हैं जिससे हम इन कॉन्सेप्ट्स को मजीद बेहतर समझ सकते हैं। So I want you to look at the videos as well and I want you to study other than your book as well, क्योंकि किताब में आपसे पूछा जाएगा या आपसे किताब में जैसे मेंशन्ड है आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि Elasticity को डिफाइन करें, what is elastic limit, Hooke's law या हुक्स लिमिट क्या होती है, ये आपसे पूछा जा सकता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी पूछा जा सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछा जा सकता है। सो, मैंने आपको जो पढ़ाया है, अगर आपको ये समझ आ गया है और अगर आपने बुक से एक दफा पढ़ लिया है, then I can guarantee you 100% marks in any of your tests or exam. It's that simple. Now, before we end today's lecture, उससे पहले मैं आपको आज कुछ कवर करवाना चाहता हूं अबाउट Weight. Weight क्या होता है इसके बारे में हम आज बड़ा ब्रीफली पढ़ेंगे और इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर के अंदर। सो, चलते हैं इस वाले टॉपिक की तरफ, Weight. As I said a few moments ago about the discovery of gravitational force. किसने डिस्कवर किया था इसको? सर आइजैक Newton ने। Was sitting under a tree when an apple fell down on his head. Now, that is what, that is when and that is how he was forced to think कि आखिर ये सेब मेरे सर पे क्यों गिरा, ये आसमान की तरफ क्यों नहीं उड़ा, क्या ऐसी चीज है जो इसको नीचे गिरने पे मजबूर कर रही है। That is when he discovered the gravitational force, कि एक Gravity है अर्थ की जो कि हमें पुल करती है अपनी तरफ। अच्छा, अब मैं आपको जरा थोड़ा सा किताब के अलावा इसके बारे में कुछ बताना चाहता हूं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये आपको बड़ा या बहुत इंजॉय करने लगे हैं जो मैं अभी आपको टॉपिक पढ़ाने लगा हूं, जो मैं आपको पढ़ाने लगा हूं इस वक्त। नाउ एक ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर एक ग्रेविटेशनल Force एक्ट कर रही है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का सवाल। मेरे हाथ में एक बॉल है और मेरे हाथ में एक फेदर है, ठीक है, फेदर यानी कि एक चिड़िया का पर है मेरे हाथ में और एक बॉल है मेरे हाथ में। मैं दोनों को सेम हाइट पे लाके अब ड्रॉप कर देता हूं, छोड़ देता हूं। सबसे पहले क्या गिरता है नीचे? एग्जैक्टली बॉल। सबसे पहले बॉल नीचे गिरती है, फेदर उसके बाद गिरता है। लेकिन according to the Newton, according to Sir Isaac Newton, gravity जो है या ग्रेविटेशनल Force जो है हम सब पे बराबर अप्लाई कर रही है, हम सब के ऊपर एक जैसी है। अगर मेरे पे 9.8 Newton पर ग्राम है, अगर आप तो सेम वही आपके ऊपर भी है, सेम वही आपकी पेंसिल पे है, सेम मेरे इवन इस फिंगर पे है। Any object that you can lift right now, आपके इर्द गिर्द कोई भी ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, उस पे exactly same gravitational force apply कर रही है। अगर सारे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर सेम ग्रेविटेशनल Force अप्लाई कर रही है, यानी कि उस फेदर के अंदर जो मैंने हाथ से छोड़ा था और उस बॉल के ऊपर सेम ग्रेविटेशनल Force अप्लाई कर रही है, देन हाउ कम एक बॉल जो है वो पहले नीचे की तरफ गिर जाती है और फेदर को टाइम लगता है? इट्स वेरी सिंपल। हम रहते हैं अर्थ के ऊपर, एंड अर्थ में क्या है? एयर। हवा की वजह से एक रेजिस्टेंस है जिसकी वजह से फेदर जो है वो हवा में तैरता रह जाता है, whereas a ball goes straight down. अब इस चीज को प्रूव करने के लिए कि हम सब पे एक ही जितनी ग्रेविटेशनल Force अप्लाई कर रही है और हम एक ही टाइम के ऊपर, हमें तो नीचे रुकना चाहिए। अगर मैं छलांग, मैंने लगाई है छलांग और एक फेदर ने लगा दी है, फेदर को छोड़ा गया हवा में, तो हम दोनों को तो सेम स्पीड पे नीचे आना चाहिए क्योंकि ग्रेविटेशनल Force तो सेम है, लेकिन वो नहीं होता बिकॉज ऑफ एयर। अब क्या करते हैं, अब हम एक ऐसे चेंबर में चले जाते हैं, एक ऐसे एक रूम के अंदर जाते हैं जिसके अंदर हम एयर को सक आउट कर देंगे, खत्म कर देंगे हवा को उस कमरे के अंदर से, यानी कि एक वैक्यूम चेंबर में चले जाते हैं। अब हम चले गए एक वैक्यूम चेंबर में जिसके अंदर बॉल को और उसी फेदर को एक सेम हाइट के ऊपर रखा गया। अब वैक्यूम है, हवा नहीं है यहां पे, बॉल को भी छोड़ा गया, फेदर को भी छोड़ा गया। अब क्या रिजल्ट होगा? अगर आपके माइंड के अंदर यह आ रहा है कि बॉल और फेदर दोनों सेम टाइम पे जमीन पे टकराएंगे या आके लगेंगे या सेम टाइम पे आके नीचे हिट करेंगे ग्राउंड को, then you were exactly 100% right. आपने बिल्कुल सही सोचा कि बॉल और फेदर दोनों सेम टाइम पे नीचे आके गिरेंगे अगर तो इनको वैक्यूम के अंदर नीचे फेंका गया।
Vacuum means there is no air in that chamber, there is no air in that room, बिल्कुल भी हवा नहीं है। दैट प्रूव्स कि चाहे एक चिड़िया का पर ही क्यों ना हो और एक बॉल क्यों ना हो, दोनों पे सेम Force अप्लाई होती है regardless of what their weight is. अब एक और, before we end this lecture, मैं आपको आज एक टीजर दूंगा, थोड़ा सा टीजर फॉर योर माइंड। मैं अर्थ के ऊपर वे करता हूं लेट्स से 70 किलोग्राम्स, लेकिन अगर मैं चांद पे जाके खड़ा हो जाऊं, अभी तो मैं इस वक्त खड़ा हुआ हूं, इस वक्त तो मैं छलांग मारूंगा तो ज्यादा से ज्यादा थोड़ी सी हाइट के ऊपर उठ सकता हूं, लेकिन अगर मैं चांद पे होता और आपको मैं इस वक्त चांद के ऊपर खड़े होकर ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहा होता या लेक्चर दे रहा होता या पढ़ा रहा होता, और अगर मैं भी इस वक्त उड़ता तो मैं तो गायब हो जाता, मैं तो उड़ ही आता। Why? Why on moon am I able to jump higher, whereas I'm just able to jump in a few centimeters up in the air on Earth? Why? ये आपने देखना है वीडियोस के थ्रू, डिफरेंट टॉपिक्स इसको जरा पढ़िएगा। मैं आपको बस सिर्फ इतना सा हिंट देता हूं कि अर्थ की ग्रेविटेशनल Force इज 9.8, whereas on moon यही Force लेस देन 9.8 है। यानी कि ग्रेविटेशनल Force जो कि मुझे इस वक्त नीचे रोकने में मजबूर है, मैं नहीं उठ सकता, मैं उड़ ही नहीं सकता, लेकिन चांद के ऊपर मैं बड़ी इजीली उड़ सकता हूं। And the simple answer is कि वहां पे ग्रेविटेशनल Force कम है, अर्थ पे ज्यादा है। This is the very reason कि Earth is revolving around an orbit around the sun. Exactly इसी तरह से बाकी भी प्लैनेटरी ऑब्जेक्ट्स, यानी जैसे आपका मार्स हो गया, जुपिटर हो गया, ये सारे के सारे एक अपने ऑर्बिट में इसीलिए घूम रहे हैं बिकॉज ऑफ ग्रेविटेशनल Force जो कि सन इनके ऊपर एग्जर्ट कर रहा है। अगर तो एक ग्रेविटेशनल Force सन की खत्म हो जाए तो सारे के सारे प्लैनेट्स अपनी अपनी डायरेक्शन में घूमना शुरू हो जाएंगे। That's how simple we can understand gravitational force. लेकिन जब मैं ये प्लैनेटरी ऑब्जेक्ट्स की बात करता हूं, and when I use the term planetary object, it means कि मैं बात कर रहा हूं प्लैनेट्स की और उनके मून्स की, सन की, हमारे सोलर सिस्टम की। हम इस वक्त तो स्टडी कर रहे थे एक बहुत ही स्मॉल टर्म ग्रेविटेशनल Force, जो कि मैंने सिर्फ अभी अपने आप पे अप्लाई की। अब आप ये सोचें, hundred and hundred and hundred million times there is a huge universe out there जिसके अंदर there are thousand and thousands of tons of, uh, gravitational force being applied. वो कितनी ज्यादा होगी, वो क्या होती है?
मैं अगर आपको ये सारे टॉपिक्स पढ़ाना शुरू करूं, which I would love to teach you, it's gonna take ages. But मैं ये चाहता हूं कि ये जितने कॉन्सेप्ट्स हैं, जितनी टर्म्स मैंने आज आपको पढ़ाई हैं, बताई हैं, इनको आप खुद पढ़ें, स्टडी करें, and you will be amazed at what Allah has created around us, where we live. ये क्या फोर्सेस हैं। हर चीज के अंदर कोई ना कोई अल्लाह की एक नेमत छुपी होती है। आप इसको जितना पढ़ते जाएंगे आप उतना ही शॉक्ड होते जाएंगे कि क्या कितनी खूबसूरत चीजें हैं, ये कितने प्यारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि हमारे लिए बनाए गए। And everything in science happens for a reason, everything. मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये आज का लेक्चर समझ आया होगा। आप इसको दोबारा किताब से पढ़ें, try to understand it further. As I repeat again and again, use videos to help, help you make you understand more, because videos elaborate concepts further more. इसी तरह से और किताबों से भी पढ़ें, study from your book as well. मेरा लेक्चर देखने के बाद एक दफा किताब से जरूर पढ़ा करें। एंड एज आई सेड, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, I can guarantee you 100% marks. Stay positive, stay happy. Till next time, खुदा हाफिज।